जो हमारे college की पढ़ाई है, क्या वो बहुत ज़्यादा important है हमारी आगी life में या फिर जो अभी बच्चा बहुत ज़्यादा topper बन रहा है, जिसके हमारे college के exams में बहुत अच्छे marks आ रहे हैं, क्या उसकी placement या वो ज़्यादा successful होने वाले अपने career में, ऐसे ही बहुत सारे similar questions आप सभी के mind में होंगे, क्योंकि बहुत लोगों को और यह कहीं हद तक सही भी है, यह लगता है कि college की पढ़ाई जो है बहुत ज़्यादा irrelevant है, irrelevant in the sense physics पढ़ा रहे हैं, chemistry पढ़ा रहे हैं, बी-tech के बच्चे को एक computer science engineering या electronics and communication engineering या फिर mechanical engineering के बच्चे को ऐसे subject पढ़ा रहे उससे बिलकुल भी related है ही नहीं, तो किस हद तक यह चीजे सही हैं और किस हद तक हमें इन सब चीजों को किस तरीके से देखना चाहिए, मैं आपको एक mindset दूँगा इस वीडियो में उस चीज को समझने का, ताकि आप चीजों को एक अलक perspective से देख पाए, मैं आपको यह तो नहीं बता पोगो कि आपको क्या करना है, कैसे पके तरीके सोचना है, at least I will provide you a proper mindset की how you should think about it, आपका एक हलका सा perspective, मैं थोड़ा बहुत बदलने का, ट्राय करूँगा इस वीडियो के अंदर, मैं वीडियो मेजरली स्पेसिफिकली रख रहा हूं, बीटेक, बीएसी, बीएसी ऐसी degrees या फिर ऐसे courses, ऐसे तीन या चार साल के courses की मैं बात करूँगा, उन्हें के उपरे पूरी के पूरी हमारी जो वीडियो है ये पूरी based होगी, जिनके अंदर पढ़ाई इतनी ज़्यादा tough नहीं है, यानि कि ग्यारवी, बारवी का syllabus जो है, वो उन degree के मुकाबले tough होत है, और degree के अंदर जो syllabus job को पढ़ाया जा रहा है, वो बहुत ज़्यादा easy रहता है, as compared to 11th and 12th, क्योंकि 11th and 12th में तो आपने बहुत ज़्यादा मेहनत करी है, और अभी आप उतनी मेहनत नहीं कर रहे हैं, आपको ये पता है, 11th, 12th में हर लोग, हर बंदे को बहुत बाद मे जाके बता लगता है, कि हम 11th, 12th में अपने prime में थे, prime का मतलब है, हम अपने max एक peak पे थे, उसके बाद में हम आज तक peak पे नहीं आया है, वो peak पे नहीं आने का कारण ही ही होता है, कि जब आप college में चले जाते हो, बहुत ज़्यादा lenient महोल दिखता है, कोई रोकने टोकने आते हैं, तो mind पे pressure लगता है, लेकिन तब भी जब आप एक हफता पहले पढ़े के, दो हफता पहले पढ़े के जाते हैं, तो 7-8 CGP, 8-9 CGP तक आप लोग score कर लेते हैं, major scenario ये रहता है, लेकिन क्या है हमें बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, क्या हमें बहुत ज़् career इससे actually में बनना ही नहीं वाला, कोई आपकी CGP नहीं पूछेगा, अगर आप एक web developer होतो हो, अच्छी company में web developer अगर आपको बनना है, तो आपको CGP नहीं अपनी web development skills को अच्छा करना होगा, अगर degree उनकी है, एक eligibility के आपको degree हो नहीं चे तो degree ले लो, उसके लिए एक हफता दो हफते पहले पढ़ लो, that's all, उससे जादा mind पे load मतलो, उससे जादा mind पे load मतलो, explore the things you want to explore, नहीं नहीं चीजे जाके देखो, नहीं नहीं चीजे का मतला hackathons attend करो, conferences attend करो, conferences अच्छी वाली, ऐसे नहीं कि कोई भी normal conference हो रही है, किसी college में उसमें चले, conferences जिसमें investors आ रहे हो deep tech के अंदर जाना, तो tech के अंदर की चीजे को explore करो, जादा जादा करो, मेरे known में कई सारे लोग जिनकी बहुत जादा back थी, क्या back आना गलत है, नहीं back आना बिल्कुल भी गलत नहीं है, अगर आप back जान पूछ के लाए हो, तब वो गलत है, लेकिन अगर आप कुछ उससे बहुत जादा important है, आपके career wise, या फिर आपको बहुत जादा अच्छा लगता है वो, और वो positive impact देगा आपकी life के ओपर, then you should go for it, आपने उसके लिए back लाए, कोई दिक्कत नहीं है, अगले semester में clear हो जाएगी वो तो, या फिर next year में clear हो जाएगी, question यह, मेरे known में बहुत सा नहीं हो, जाएगी, तो कुछ college की पढ़ाई, आपकी professional career पे बहुत जादा impact नहीं डालती है, लेकिन college life एक हद तक थोड़ा बोट डालती है, क्योंकि ultimately it matters a lot, कि आप कैसे peer group के साथ रह रह रहे हो, आपके आसपास लोग कैसे है, अगर आप सोच हो कि अकेला सब कुछ करने हो तो करो भाई, फटा-फट, फटा-फट करो, लेकिन अगर आपके पास peer group है, और वो productive नहीं है, वो लोग coding नहीं करते हैं, अगर आप coding में जाना चाहते हो, तो then change your peer group, ये एक mentor ने बताया था, one of my mentor, कि भाई, peer group is the मेरे जो mentor थे, मतलब अब तो नहीं हो मेरे mentor, क्योंकि mentor means a lot, peer group means a lot, peer group आपका जैसा होगा, वैसी बनते चले जाओगा, अगर जो आप करना चाहते हो, peer group में लोग वैसी बाते नहीं कर रहे हैं, then change your peer group, आपका friendship वाला group अलग है, या फिर peer group अलग है, कोई issue नहीं है, जरूरी नहीं कि आप एक ही बंदे के अंदर, या उन 4-5 रहे हो, chill करने में कुछ पर हो सकता, Instagram हो सकता, WhatsApp हो सकता, लोगों के साथ में बाते हो सकती है, call पर बाते हो सकती है, etc, etc, college में घूमना हो सकता है, लेकिन जितना आप chill कर रहे हो, उसका कम से कम double top, hard work करो, अपने career-wise, या फिर अपने interest-wise, that's all for this video, मैं आपको समझाना चाहता तक छोड़ा सा mindset देना चाहता था, बाके मिलता है से बहुत सारी videos के अंदर